इस वीडियो में हम positive zero error निकालेंगे vernier caliper का। जो लीस्ट काउंट होती है मेन स्केल की, वो होती है ज़ीरो पॉइंट वन सेंटीमीटर या वन मिलीमीटर। और जो नॉर्मल केस पे vernier caliper की या वर्नियर स्केल की जो लीस्ट काउंट होती है, वो होती है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन सेंटीमीटर। तो यहाँ पे पॉजिटिव एरर वो होता है जिसमें जो हमारा ज़ीरो होता है वर्नियर का, वो राइट साइड पे आता है। तो जो गैप देख रहे हैं आप दोनों ज़ीरो के बीच में, यहाँ पे आपको गैप दिख रहा है दोनों ज़ीरो के बीच में, ये हमें एरर रिमूव करना है क्योंकि ये एक्स्ट्रा रीडिंग दे देगा इसमें, ठीक है। तो हमें क्या करना है, देखिए अगर हम स्टार्टिंग के ज़ीरो से लास्ट तक के कॉन्साइडिंग पॉइंट पे देखें, जो कि आठवां कॉन्साइडिंग पॉइंट है, तो कितने एम एच डी हो गए, आठ एम एच डी। तो एट एम एच डी का डिस्टेंस कितना हो गया, eight into zero point one. उसमें से अगर हम एट वी एच डी का डिफरेंस माइनस कर दें तो ये वाला छोटा सा जो अंतर है वो आ जाएगा। क्लियर है या नहीं? तो ये हमें ध्यान रखना है कि भाई ये चीज़ें ना हो, इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं रखना है, सीधा सीधा ये लॉजिक है। और नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि किस तरह से negative zero error निकाला जाता है, ठीक है या नहीं, negative zero error, ठीक है, या इसमें ही पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो negative zero error में हमारा जो ज़ीरो होगा मेन स्केल का, वर्नियर का, ठीक है, वो कहाँ जाएगा, लेफ्ट में चला जाएगा। तो अब ये ये गैप रह गया, अब ये गैप हमें भरना है, तो इसमें भी वही चीज़ होगी। अब इसमें से चार वी एच डी, देखिए ज़ीरो से कॉन्साइडिंग पॉइंट मतलब जहाँ पे है, तो चार वी एच डी में से तीन एम एच डी माइनस कर देंगे तो हमारा negative zero error निकल के आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स। और इस तरह से हम क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछिए। इसी तरह से मैं धीरे धीरे यूनिट वाइज ले रहा हूँ सारे चैप्टर्स, यूनिट एंड डायमेंशन से मैं शुरू कर रहा हूँ, दस दस एग्जाम्पल लूँगा और पूरी वॉल्यूम वन कवर करूँगा फिजिक्स क्लास इलेवन की। बस आपको लाइक करना है और सब्सक्राइब करना है। Thank you.